Welcome to exam time. आज है 12 अप्रैल 2020 और 12 अप्रैल 2020 से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सभी आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। तो आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने ओडिशा और पंजाब के बाद कोरोना के मद्देनज़र लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया? अभी आप लोगों ने जान जाना है कि ओडिशा और पंजाब ने अभी लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ाया है, लेकिन इसके साथ साथ और दो राज्य जैसे कि महाराष्ट्र और बंगाल, इन्होंने भी जो है लॉकडाउन को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है। ये है महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे और ये हैं बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी। इसके बाद हम लोग आते हैं इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट facts के बारे में, जैसे कि महाराष्ट्र महाराष्ट्र से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट facts क्या हो सकते हैं। महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे हैं। महाराष्ट्र की कैपिटल कहाँ है? मुंबई। और महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। इसके बाद आते हैं बंगाल की ओर, तो बंगाल के सीएम कौन है अभी? ममता बनर्जी, ममता बनर्जी। कैपिटल कहाँ है? कोलकाता। गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़, जगदीप धनखड़। ये हैं महाराष्ट्र के सीएम और ये हैं ममता बनर्जी। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ की परंपरा दरबार मूव को टाल दिया गया है, जिसके अंतर्गत हर साल सचिवालय, सरकार और हाई कोर्ट को सर्दियों में श्रीनगर से जम्मू और गर्मियों में जम्मू से श्रीनगर कर दिया जाता है। तो हर साल जो है एक परंपरा है, जो कि इसमें क्या होता है कि सचिवालय हो या सरकार या तो फिर हाई कोर्ट हो, सर्दियों के दिन में श्री श्रीनगर से जम्मू और गर्मी के दिन में जम्मू से श्रीनगर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। लेकिन इस बार कोरोना के मद्देनज़र दरबार मूव को टाल दिया गया है। तो इसका सही जवाब क्या है? जम्मू कश्मीर। ये है मैप में जम्मू कश्मीर। अब यहाँ पे बात आई कि दरबार मूव की शुरुआत कब हुई, दरबार मूव के बारे में जानना है तो दरबार मूव के बारे में जानते हैं। इस परंपरा को 1872 में, याद रखिएगा 1872 में महाराज रणवीर सिंह ने शुरू किया था और इस पर हर साल 100 करोड़ रुपए खर्च होते हैं, 100 करोड़ रुपए। और 150 साल के इतिहास में फर्स्ट टाइम जो है, पहली बार जम्मू कश्मीर में ये दरबार मूव जो है इस बार टाल दिया गया है, ये अब नहीं होगा। तो इतने क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एप्पल और किस कंपनी ने कोरोना के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए एक साथ मिलकर ऐसी तकनीक पर काम कर रहे हैं जो कोरोना के संक्रमण की ट्रेसिंग कर सकेगी। तो एप्पल और अभी फ़िलहाल में गूगल ने दोनों ने मिलकर एक ऐसी तकनीक पर काम कर रहे हैं जो कि संक्रमण की ट्रेसिंग करेगी। अब बात आई यहाँ पर किसके साथ, तो गूगल के साथ मिलकर। तो अब यहाँ पे एप्पल और गूगल से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी हम लोग डिस्कस करते हैं। तो चलिए गूगल और एप्पल पे चलते हैं। तो एप्पल और गूगल ने जो है ये जो ट्रेसिंग होगी ये दो चरणों में लागू करेगी, ये भी आपको याद रखना है। तो अब चलते हैं एप्पल के सीईओ कौन है। एप्पल के सीईओ कौन है? Tim Cook. एप्पल के सीईओ कौन है? Tim Cook. ये जो है एप्पल के सीईओ हैं। उसके बाद गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। ये गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। और उसके बाद गूगल के संस्थापक कौन है? तो गूगल के संस्थापक हैं लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन। तो तीनों के फोटोज आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये हैं टिम कुक, ये हैं सुंदर पिचाई और ये हैं Larry Page Page and Sergey Brin. इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ऑनर ब्लैकमैन का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी? ऑनर ब्लैकमैन, तो ये जो है अभी सिनेमा से जुड़ी हुई थी और हाल ही में इसका निधन हो गया है। ये चौरानवे वर्ष की आयु में इसका निधन हुआ है, 94 इयर्स ओल्ड। उसके बाद ये जो है ऑनर ब्लैकमैन जो थी हॉलीवुड की दिग्गज अभिनेत्री थी। ये किसकी अभिनेत्री थी? हॉलीवुड की दिग्गज अभिनेत्री। ये है ऑनर ब्लैकमैन। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईक्यू एयर डाटा के अनुसार दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रदूषित शहरों में भारत के कितने शहर शामिल हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका सही जवाब है दो। तो दुनिया के 20 सबसे प्रदूषित शहरों में भारत के दो शहरों को शामिल किया गया है, शीर्ष दो शहरों के। वैसे तो 14 भारत के ऐसे शहर हैं जो इस सूची में सूची में शामिल हैं, लेकिन शीर्ष दो शहर कौन-कौन हैं? तो इसका सही जवाब है मुंबई एंड कोलकाता, मुंबई और कोलकाता। तो अभी आप लोगों ने ये देखा हुआ है हाल ही में कि लॉकडाउन के बाद वायु प्रदूषण का जो स्तर है वो बहुत ही नीचे गिरा हुआ है। और जैसा कि बात कर रहे थे हम लोग कि कुल चौदह शहर भारत के ऐसे हैं जो इस सूची में शामिल हैं। तो अब बात आई यहाँ पर किसकी, मुंबई और कोलकाता की। तो हम लोग इन दोनों की बात करते हैं। तो महाराष्ट्र की कैपिटल कहाँ है? मुंबई। महाराष्ट्र की कैपिटल कहाँ है? मुंबई। और महाराष्ट्र के सीएम कौन है वर्तमान में भी? उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे। और गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। इसके बाद आते हैं हम लोग कोलकाता। मैप में कोलकाता को देख सकते हैं। तो कोलकाता पे आते हैं तो पश्चिम बंगाल की कैपिटल कहाँ है अभी? कोलकाता। पश्चिम बंगाल की कैपिटल कोलकाता। यहाँ के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। और गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़, जगदीप धनखड़। तो इतने क्वेश्चंस यहाँ से उठ सकते थे एग्जामिनेशन की व्यू से, बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी के कारण कितने रुपए तक का लंबित टैक्स रिफंड तत्काल जारी करने को कहा गया है? तो पाँच लाख रुपए तक का लंबित टैक्स रिटर्न जो है वो जारी किया जाएगा। कितने रुपए का? फाइव लाख रुपए का इनकम टैक्स रिफंड। इसके बाद यह फैसला जो है किन्होंने लिया है? तो यह फैसला आयकर विभाग की तरफ से लिया गया। याद रखना है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से यह फैसला लिया गया है। और इसमें चौदह लाख, लगभग चौदह लाख करदाताओं को फायदा होने वाला है। चौदह लाख टैक्स देने वालों को, टैक्स पेयरों को इसमें फ़ायदा होने वाला है। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में स्कूलों में उन्नीस सौ तिरासी शारीरिक प्रशिक्षण अनुदेशकों की नियुक्ति रद्द कर दी है? यानी उन्नीस सौ तिरासी शारीरिक प्रशिक्षण जो देने वाले अनुदेशक हैं उसकी नियुक्ति रद्द कर दी है। तो हरियाणा ने अभी इनकी नियुक्ति रद्द कर दी है। अब यहाँ पे सबसे पहले जान लेते हैं कि नियुक्ति रद्द कैसे की गई। वर्ष 2010 में, याद रखना है, वर्ष 2010 में हरियाणा के स्कूलों में उन्नीस सौ तिरासी शारीरिक अनुदेशकों की नियुक्ति की थी, लेकिन इसे हरियाणा तथा पंजाब उच्च न्यायालय ने रद्द कर दिया था। ये आपको याद रखना है, हरियाणा और पंजाब उच्च न्यायालय ने इसे क्या कर दिया था, रद्द कर दिया गया था। अब यहाँ पे बात आई हरियाणा की, तो हरियाणा के अभी वर्तमान में सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर। गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के गवर्नर हैं। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया है, मनाया जाता है? इसका सही जो है 12 अप्रैल, यानी आज 12 अप्रैल है और आज के ही दिन मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। और यह मना कब था सबसे पहले? तो सबसे पहले यह 12 अप्रैल 2011 को मनाया गया था। 12 अप्रैल 1961 को पहली मानव अंतरिक्ष उड़ान की तारीख थी, याद रखना है 12 अप्रैल 1961। और एक जाने माने सोवियत नागरिक थे, आप लोगों को भी पता होगा, यूरी गागरिन। यूरी गागरिन, जिन्होंने जो है इसको अंजाम दिया था। और ये है आपकी स्क्रीन पर यूरी गागरिन। तो इन्हीं के लिए जो है 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 12 अप्रैल 1961 को ही पहली बार मानव अंतरिक्ष उड़ान की तारीख थी, इसीलिए। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, स्ट्रीट चिल्ड्रन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका भी जवाब है 12 अप्रैल। यानी 12 अप्रैल से दो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एक मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस और एक है स्ट्रीट चिल्ड्रन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 12 अप्रैल। अच्छा, ये मनाया क्यों जाता है? 12 अप्रैल 2011 को ही क्यों मनाया जाता है? तो यह पहली बार 12 अप्रैल 2011 को ही लॉन्च किया गया था। याद रखना है, 12 अप्रैल 2011 को ही लॉन्च किया जाता है, गया, लॉन्च किया गया था, इसी कारण से 12 अप्रैल को ही मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? तो यह जो है लाखों स्ट्रीट बच्चे जो कि सड़कों पे है, जिन, जिनका कोई नहीं है, स्ट्रीट बच्चे जितने भी हैं, उनकी आवाज़ों को बुलंद करने का दिवस है। उन्हें भी आ, हक के साथ और आदर्श के साथ जीने का दिवस है, उनकी आवाज़ को बुलंद करने के लिए 12 अप्रैल को स्ट्रीट चिल्ड्रन दिवस मनाया जाता है, जो कि आज है 12 अप्रैल 2020। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, इस कैप ने 2020-21 में भारत की जीडीपी कितने रहने का अनुमान लगाया है? तो इस कैप का सबसे पहले फुल फॉर्म जानते हैं, economic and social commission for Asia and the Pacific, ये होता है इसका फुल फॉर्म। और इन्होंने अभी वर्तमान में भारत की जीडीपी का एक अनुमान लगाया है, वो आपको याद रखना है, कितना है? Four point eight percent, four point eight percent. और एस्कैप, एस्केप को हम लोग थोड़ा सा जानते हैं, एशिया और प्रशांत आर्थिक और सामाजिक सर्वेक्षण भी इसे कहा जाता है, एशिया और प्रशांत आर्थिक और सामाजिक सर्वेक्षण भी इसे कहा जाता है। और देश की आर्थिक वृद्धि वित्त वर्ष 2021 से 22 में, 2021 से 22 में मात्र एक परसेंट यानी मात्र एक परसेंट की वृद्धि रहने का भी इन्होंने अनुमान लगाया है, ओनली वन परसेंट इन्होंने लगाया है एस्केप ने। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मौजूदा महामारी के प्रसार को रोकने हेतु अपनी रणनीति हेतु ऑपरेशन शील्ड की शुरुआत की है? तो इसका सही जवाब है दिल्ली सरकार ने। तो दिल्ली सरकार ने अभी हाल ही में ऑपरेशन शील्ड की शुरुआत की है। इसमें जो शील्ड में जितने भी अक्षर हैं S H I E L D, सबका अपना एक महत्व है। जैसे कि S for sealing, H for home quarantine, I for isolation, E for essential supply, L for local sanitization और D for door to door check. एक बार फिर से, S for sealing, H for home quarantine, I for isolation, E for essential supply, L for local sanitization, D for door to door check. तो दिल्ली सरकार का ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कदम है। इसे दिल्ली में 21 क्षेत्रों में, आपको याद रखना है, दिल्ली में 21 क्षेत्रों में पहचान के रूप में, पहचान क्षेत्रों के रूप में लागू किया जाएगा। और दिल्ली के वर्तमान में सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। ये हैं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कहाँ आरोग्य सेतु आईवीआरएस सुविधा शुरू की है? तो इसका सही जवाब है तमिलनाडु में। तो आईवीआरएस सुविधा क्या है ये याद रखना है। तो आईवीआरएस सुविधा स्मार्टफोन और फीचर फोन में काम करती है और इसका उपयोग जो है कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना स्थिति को ट्रैक करने में किया जाता है। क्या किया जाता है? कोरोना स्थिति को ट्रैक करने में किया जाता है।
और तमिलनाडु सरकार ने अभी एक नंबर जारी किया है, वो नंबर मैं लिख रहा हूँ, आपको वो नंबर याद रखना है, nine four nine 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 one two three four five. तो ये नंबर जानकारी के लिए आवश्यक है। ये नंबर लॉन्च किया है और इस पर मिस्ड कॉल या एसएमएस देकर मदद मांगी जा सकती है। किन्होंने? तो तमिलनाडु सरकार ने। और यह जो आईवीआरएस सुविधा है यह दो संस्थानों ने मिलकर तैयार की है। कौन कौन सी संस्थान? IIT Madras and BSNL, इनके द्वारा मिलकर ये आरोग्य सेतु आईवीआरएस सुविधा लॉन्च की गई है तमिलनाडु में। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे कि तमिलनाडु की यहाँ बात आई तो तमिलनाडु के सीएम कौन है? के पलानीस्वामी, के पलानीस्वामी। यहाँ आपको स्क्रीन पे दिखाई देता होगा के पलानीस्वामी। और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो विद्यासागर राव, विद्यासागर राव। तो इतने क्वेश्चन यहाँ से बन सकते थे। तो ये थे 12 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन व्यू की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और फिर से कहूँगा कि एक बार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही अच्छी अच्छी स्टडी मटेरियल आपको देखने के लिए मिलेगी, मिलती ही रहेगी। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। आप बने रहें exam time के साथ। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अगले दिन अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।